Otitis media with effusion, कान का मिडिल पार्ट में इधर इन्फेक्ट इन्फ्लेमेशन आया तो, इन्फेक्शन बोले नहीं, इन्फ्लेमेशन आया तो, और इधर ग्लू का जैसा पानी किसी का थिक पानी और थिक ग्लू का जैसा यहाँ फ्लूइड कलेक्शन है तो उसे Otitis media with effusion बोलेंगे। वो काय को आता तो मैं ये मिडिल ईयर के बारे में खाली एक दो वर्ड बोलता हूँ। मिडिल ईयर अच्छा नॉर्मल हो को काम करना का तो दो चीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट, एक उसमें तीन छोटा छोटा बोन्स है, वो तीन छोटा बोन भी नॉर्मल रहना, इंटैक्ट रहना, और इसका साथ ही मिडिल ईयर में हवा नॉर्मल होकर रहना। ये हवा कहाँ से आता का तो नाक से, नाक का पीछे एक छोटा एक ओपनिंग है, एक ट्यूब है, वो सीधा कान में लाको कनेक्ट करेगा। वो ट्यूब का नाम है यूस्टेशियन ट्यूब। तो नाक का रास्ता, नाक का पीछे से ये ट्यूब का रास्ता सीधा कान में आपको हवा पहुंचेगा। तो ये ट्यूब बंद होगा तो काय को बंद होता, नाक के पीछे कहते भी गोश्त बढ़ को है तो, नहीं तो सीवियर एलर्जी, नाक का एलर्जी है तो, नहीं तो आ, सर्दी आलको है, इन्फेक्शन ज़्यादा आलको है तो ये ट्यूब करेक्ट से काम करेगा नहीं। ये ट्यूब करेक्ट से काम करे नहीं का तो बंद होगा का तो ऐसा फ्लूइड कलेक्शन यहाँ आने का चांस है। तो इधर बैक्टीरिया वायरस क्या भी नहीं। तब यहाँ बंद होने से क्या हुआ, यहाँ एयर कम हो जाएगा, हवा कम होते ही वहाँ का नज़दीक है सो जगह से चूस को उठाएंगा, पानी चूस को उठाएंगा, वो पानी बाहर जाना होना नहीं से ये मिडिल ईयर में पड़ा रहेगा। तब क्या होगा, बच्चा को सुने जाएगा नहीं। ये चे मेन प्रॉब्लम। तो ये कंडीशन ज़्यादा बच्चों में आता आता सो कितना साल है, दो साल से ज़्यादा, पाँच साल से कम। वो भी नहीं से कौन सा महीने में ज़्यादा आता पूछो तो सर्दी का महीने में ज़्यादा रहेगा। अभी इसका मेन क्या रीज़न क्या, वो मैं ऑलरेडी तुमने एक्सप्लेन कर डाला है। यूस्टेशियन ट्यूब, वो ट्यूब जो नाक भी कान भी कनेक्ट करता, वो ट्यूब करेक्ट से काम करता नहीं, नहीं तो वो बंद रहने से प्रॉब्लम आता सो, वो भी मैं एक्सप्लेन करता। अब कंप्लेन क्या रहेगा, पेशेंट बच्चा दो साल पाँच साल, दो साल से ऊपर पाँच साल के नीचे नहीं क्या, तब इसका कंप्लेन अम्मा बोलेंगी। अम्मा ने तो अब्बा क्या बोलेंगे, उन्हें बोलेंगे हमें बुलाती पूरा सुनता, उन्हें पढ़ को देखता नहीं, उसे सुने जाता नहीं सिखा है तो बोलेंगे। फिर टीवी ऑन कर तो टीवी के नज़दीक बैठ के जाकर सुनूंगा, दूर खड़गा नहीं, नॉर्मल बेड को सुनगा नहीं। उसे स्कूल में से भी टीचर कंप्लेन करती हैं, बुलाए तो पढ़ को देखता नहीं, कंप्लेन करती। ये सब भी क्या रीज़न क्या होगा तो बच्चा को कान सुने जाता नहीं, ये उसका रीज़न। उसका उसका वो क्या प्रॉब्लम करके भी मैं पहले वो डायग्राम को तुमना समझाया। अब अब डॉक्टर हमारे पास तुम जब आती तो कान में एक कैमरा डाल को कान के अंदर बताएंगे। पहले नॉर्मल क्या है को मालूम है तो अबनॉर्मल क्या है को मालूम होगा। तो नॉर्मल ये नॉर्मल कान, इसमें अबनॉर्मल कान में ये कंडीशन में देखे तो देखो पानी जम को है, साथ में एयर बबल भी है, पानी अंदर पर्दा का अंदर पानी जम को है। ये की पानी जम को है को पहले मैं बोला था कि तो ये यूस्टेशियन ट्यूब बंद है की को तो नाक का पीछे गोश्त बढ़ सकता, वो उसका नाम है एडिनॉइड्स। तो नाक के अंदर नाक का अंदर कैमरा डाल को सबसे पीछे लागो वो एडिनॉइड है, है कि नहीं देखना, वैसा है को तो कितना बड़को है कर को भी देखना, वो कैमरा डाल को देखेंगे। ये इतना होगा तो हम ना क्लिनिकली ज़रा डायग्नोसिस मिलेगा। अब ये कंफर्म करना तो टेस्ट क्या क्या करेंगे, तो कान का टेस्ट दो भी, दो एक्सरे भी लेना। कान का टेस्ट दो कौन सा का तो एक हियरिंग टेस्ट, अभी एक प्रेशर देखने का टेस्ट। हियरिंग टेस्ट ये जो टेस्ट मैं लिखा हूँ वो पाँच साल से ज़्यादा उम्र में करना, पाँच साल से कम है तो उसे फ्री फील ऑडियोमेट्री बोलेंगे। वो कर को बच्चा को कितना कम सुना जाता को हमें देखो पकड़ डाल जाए। वैसा कान का प्रेशर कितना है देखना, उसे ये सेकेंड टेस्ट करेंगे। ये एक एक करके हमें एक, एक एग्जाम्पल देख लीजिए। ये आपको ये साइड में है सो कान का सुनतो से टेस्ट भी, ये आपको प्रेशर टेस्ट भी। नीचे है सो नॉर्मल, दो लाइन नजीक नजीक जाता ट्वेंटी डेसिबल के ऊपर, ऊपर है सो ये कंडीशन में ऐसा दूर दूर रंगा लाइन। ये साइड में ये माउंटेन जैसा ए लेटर कैसे का एक वर्ड है दिखता, वैसा का तो नॉर्मल। वो एक लाइन कैसे का सीधा बन गा तो उसमें प्रेशर बिल्ड करना होता नहीं, वहाँ अंदर पानी है, कान का पर्दा का अंदर पानी है, एक मतलब ऐसा बी कर्व आया तो, तो ये हियरिंग टेस्ट होगा। अभी कान का पीछे का एक्सरे, तो एक्सरे उठाते ये नॉर्मल एक्सरे भी, ये कंडीशन में आता तो एक्सरे भी। नॉर्मल एक्सरे में काला होकर आता सो हवा वह एक ही साइज में ऊपर तक जाता, वो एक्सरे देखे तो नीचे से तिख होकर जाता सो जाता सो हवा ऊपर जाते ही छोटा हो लोग वो जाएगा कि वो नाक का पीछे जाते ही ये गोश्त बढ़ को उसे ब्लॉक कर डालता। तो यहाँ गोश्त बढ़ को है, उसको एडिनॉइड्स बढ़ को मार्क कर को भी है।
तो वो एक्सरे एक हुआ। अभी साइनस से भी इन्फेक्शन आता है देखने वास्ते एक साइनस का एक्सरे भी उठा लिया तो हमारा इन्वेस्टिगेशन होगा। अभी नेक्स्ट ट्रीटमेंट, इसमें ट्रीटमेंट आपको medical treatment भी है, surgical treatment भी है। अर्ली स्टेज जल्दी आगे और उसका गोश्त नाक के पीछे है तो गोश्त बढ़ता तो उतना बड़ा भी नहीं, फिफ्टी परसेंट से कम है रख लो। वैसे जल्दी स्टेज में आए तो medical treatment में हम अच्छा करता ले जाओ। Medical treatment क्या कहता हो, स्टीरॉइड स्प्रे देना। स्टीरॉइड स्प्रे बारह साल का उम्र का नीचे हैगा तो एक बार ही देंगे, समझो रात में एक बार देंगे। वो कैसा यूज़ करना को बोल के देता हूँ। ये स्प्रे, ये स्प्रे ऐसा पकड़ को अब ये साइड यूज़ कर देंगे तो ये डायरेक्शन में यूज़ करना। ये अंकी को ये साइड इनर कैंथस बोलेंगे, ये साइड आउटर कैंथस बोलेंगे। तब ये स्प्रे का नोजल है उसका डायरेक्शन आउटर कैंथस का डायरेक्शन में रहना। तो अच्छा शेक करको नाक का अंदर रखो, ये साइड में से एक बार प्रेस करना। ऐसा वो साइड में भी ये आउटर कैंथस का डायरेक्शन में एक बार प्रेस करना। वैसा रोज़ एक बार तीन महीने का वास्ते, नहीं तो डॉक्टर तुम्हारा फैमिली डॉक्टर ENT डॉक्टर जो है वो उन्होंने कैसे तुमने समझाती कि उतना रोज़ तक तुमने होना। अब क्या कहते भी मैं क्या बोलना तुमको तो फर्स्ट तीन महीने ज़रूर उठाना ये स्प्रे, उसका साथ में और भी दो दो ट्रीटमेंट है। क्या ट्रीटमेंट का तो बच्चे को रोज़ भी बैलून ब्लो करने देना, सुबह को दस बार, शाम को दस बार। और एक छोटा डिफिकल्ट है को कैसा करना का तो मुंह से को बैलून ब्लो करना नहीं से एक नाक में रखो, दूसरा नाक बंद करको, मुंह बंद करको, एक नाक का हवा बाहर आती उसमें रखो बैलून ब्लो करो। वो करना ज़रा मुश्किल करना ट्राई करते उस टाइम में ये नाक का कान के बीच में जो ट्यूब का नाम बोले ना मैं यूस्टेशियन ट्यूब, वो खुल, वो करना ट्राई करती ही खुल जाएगा वो। तो ट्राई कर तो बस ये आपको आराम से कर सकते हैं, ये करना ज़रा मुश्किल। और मार्केट में ऑटो वेंड कर को ऐसा किट भी मिलता, वो लेको दे तो भी अच्छा अच्छा, नहीं को घर में रखो ऑर्डरी बैलून रखो कर नाक में रखो ब्लो करते भी परवाह नहीं। बच्चा का उम्र पाँच साल से ज़्यादा है तो च्युइंगम भी दे जा, तो च्युइंगम दे बाद उसे निगलना नहीं, थूको बोल डालना और उसको बदले कुली कर बोलते तो भी अच्छा अच्छा, मुंह कुली कर रखे तो अच्छा अच्छा। उसका साथ में बच्चे को बहुत एलर्जी है का तो कॉम्बिनेशन दवा देना, एलर्जी ज़्यादा है तो खाली क्या एक एंटीहिस्टामिन भी, अभी एक ल्यूकोट्राइन इनहिबिटर भी, दो भी मिला को चार मिलीग्राम का टैबलेट आना, वो पानी में घुला को दाको अच्छा कला को पी लो बोलते बस। ये टैबलेट रोज़ रात को तीन महीने को देना। ये ट्रीटमेंट तीन महीने को चलक रहते ही हर महीने तुम्हें आँख को ये कान का टेस्ट कर लग जाना।
तो कान का टेस्ट कर लो जाते ही वो नॉर्मल होता क्या नहीं क्या देखना। सेवेंटी परसेंट आदमियों में, बच्चों में ये तीन महीने होते ही नॉर्मल हो जाएगा। नॉर्मल होते तब तब खड़ा डालना नहीं मेडिसिन, उसका नॉर्मल होए बाद भी एक दो महीने कंटिन्यू करना। और सीवियर एलर्जी है सो पेशेंट तुम्हारा फैमिली डॉक्टर बोलेंगे कितना महीने को और भी होना अगर तो तब तक ट्रीटमेंट होना। तो medical treatment फेल होगा तो मतलब तीन महीने के बाद भी इंप्रूवमेंट नहीं हुआ ना, तो शुरुआत में नाक के पीछे गोश्त बढ़को सो कंप्लीटली बढ़को नाक का पीछे कंप्लीटली ब्लॉक कर को है तो शुरुआत में ऑपरेशन होना पड़ेगा। वैसे नहीं तो तीन महीने वेट करने का टाइम है बच्चा इंप्रूव करने। तो ऑपरेशन कब करेंगे? बच्चा का टेस्ट करते ही कान का टेस्ट में कम सुनता का रिपोर्ट आया, वैसे प्रेशर टेस्ट करते ही उसमें बी कर्व कराया, बी कर्व तो वो लाइन स्ट्रेट रहेगा। तीन महीने का वेटिंग पीरियड भी होगा। कि ऑपरेशन क्या करेंगे, कान का पर्दा में छोटा एक होल बना को उधर एक छोटा ट्यूब रखेंगे, वो मैं पिक्चर तुम्हें बताता हूँ जल्दी समझ में आएगा। और इसका साथ उसका रीज़न क्या है ऐसा आने का कान कि तो कान का नाक का पीछे गोश्त बढ़ता तो वो भी निकालना, ये ऑपरेशन कान का ऑपरेशन का साथ। अब समझो ट्यूसडे को रोज़ ऑपरेशन रख लो, तब मंडे सुबह ही एडमिट हो जाना। मंडे सुबह ही एडमिट होको फर्स्ट एक मेडिको लीगल पेपर हॉस्पिटल का कंसर्न पेपर करको है, उसमें क्या लिखो रहूँगा, उसमें हमें क्या ऑपरेशन करने जाती लिखो रहूँगा, उसका साथ ही ये ऑपरेशन का कॉम्प्लिकेशंस क्या क्या अगर लिखो रहूँगा, ये सब भी पढ़े बाद तुम्हें उसमें साइन करना। साइन कर को नीचे तुम्हारा नाम लिख को डेट भी डाला तो कौन सा डॉक्टर ऑपरेशन करता है उन्होंने भी वो पेपर में साइन करेंगे। ये होगा तो ज़रा टेस्ट करेंगे, ये टेस्ट ज़रा टेस्ट करेंगे, ये टेस्टिंग सब भी कंसर्न का सभी होए बाद ज़रा ब्लड टेस्ट करेंगे, एक्सरे उठाएंगे। ये ब्लड टेस्ट एक्सरे सभी आने अप्रॉक्सीमेटली एक घंटा नहीं तो वन एंड हाफ आवर्स में आ जाएगा। ये रिपोर्ट का सब भी साथ तुम्हें बच्चों का डॉक्टर जाको मिलना, बच्चों डॉक्टर को मिलते ही तो बच्चा को देखो ऑपरेशन करने का लायक है कि नहीं बोल को एक फिटनेस पेपर देंगे। वो पेपर का साथ तुम्हें बेहोश कर सो डॉक्टर एनेस्थेटिस्ट डॉक्टर जाको मिलना, उन्होंने दे बच्चा को देखो ये रिपोर्ट सब भी देखे बाद बेहोश करने का लायक क्या नहीं क्या को बोलेंगे। तो मंडे सुबह तुम एडमिट होते ही कंसर्न होगा ब्लड टेस्ट सब भी होगा, सब भी क्लियरेंस होगा। वो रोज़ रात हॉस्पिटल में स्टे करती, स्टे कर को डिनर होगा, डिनर होकर बारह बजे के बाद कुछ भी खाना नहीं। तो दो नहीं तो तीन रोज़ का एडमिशन। मंडे सुबह एडमिट होते हैं तो वेनसडे दोपहर तक घर गए, ट्यूसडे शाम को घर गए जा, नहीं तो वेनसडे सुबह ही घर को गए जा। तब रात को बारह बजे के बाद कुछ भी खाना नहीं तो पीना क्या भी देना नहीं, डॉक्टर नहीं तो स्टाफ नर्स बोले तक। अब ट्यूसडे सुबह ही ऑपरेशन कर दिए तो सुबह ही ड्रेस पर चेंज, ओटी ड्रेस चेंज कर को ऑपरेशन थिएटर बुला जाते हैं। तो ऑपरेशन क्या, दो कान का पर्दा में छेद डालेंगे और छोटा सा ग्रोमेट रखेंगे, तो बायलैटरल मायरिंगोटोमी ग्रोमेट इंसर्शन, उसका साथ नाक का पीछे गोश्त बड़को है तो वो भी करेंगे। वो मैं यहाँ लिखो नहीं, विथ और विदाउट एडेनोइडेक्टमी को लिखना सो। अब उसका ऑपरेशन का टाइम कितना बोलते तो ऑपरेशन का टाइम एक घंटा बस, उससे भी कम बस होना तो एनेस्थीसिया वाले को उनको ज़रा टाइम होना, सिस्टर को ज़रा टाइम होना, वो सब भी मिला तो दो घंटा रख लो। तो बच्चा रूम से ऑपरेशन थिएटर को नौ बजे जाती हैं तो ग्यारह बजे तक उन्हें वापस आ जाएंगे। तो क्या ऑपरेशन करे सो, एक एक छोटा इंसिशन डाले, छेद डाले कान का पर्दा में डाल को, वो खोल को उसका अंदर है सो जो भी थिक ग्लू जैसा पानी जो है वो उसको चूस को उठाए। उसका बाद एक छोटा ट्यूब रखे, वो ट्यूब रखो उसका अंदर कहते भी पानी जमा तो वो भी उठा क्लीन कर डाले। तो ये एक बार ग्रोमेट रख डाले तो, ये ट्यूब रख डाले तो मिडिल ईयर में कान में हवा कहाँ से पहुंचेगा, नाक का रास्ता नहीं बाहर का रास्ता हवा पहुंचेगा। ये ट्यूब इधर कितना रोज रहेगा, छः महीने से एक साल तक वहाँ रहेगा, वो अपने आप निकल चल जाएगा, डॉक्टर निकालना को नहीं यूजुअली एक साल लगना, एक साल तक वो नॉर्मल हो जाएगा कान। अब बच्चा ग्यारह बजे रूम को पहुंच गया, मैं बोलिया अभी ऑपरेशन के बाद रूम पहुंचे बाद भी चार घंटे टाइम तक क्या भी पीने खाने देना नहीं। तो बच्चा इरिटेबल स्टेज में रहेगा, सोने रिफ्यूज करेगा, कैसे तो भी सुलाने ट्राई करो। ये चार घंटे का टाइम में सिस्टर आपको ड्रिप जाला को रंगा, सिस्टर आपको टेम्परेचर प्रेशर टेम्परेचर भी पल्स रेट भी देखदाल जाएंगी। चार घंटे का बाद पहले ज़रा पानी दो बोलेंगे। पानी देखो बच्चा क्या भी खाई करया नहीं का तो फ्लूइड डाइट वो रोज़ क्या क्या दे जा, आइसक्रीम दे जा, पुडिंग दे जा, योगर्ट दे जा, ये सब दे जा। तो ट्यूसडे के रोज़ डाइट लिक्विड डाइट हुआ, डाइट हुआ, पानी ज़्यादा देना। और ये चल को रहती खालो को रहते ही तुम ना सिस्टर ला को एंटीबायोटिक भी और दर्द दर्द कम होने का दवा भी और नाक में डालते से ड्रॉप्स भी देंगे। तो ये हो, ये हुआ ट्यूसडे का रोज़। वो रोज़ शाम को तुम्हें हो सकता हो तो घर जाएंगे, डॉक्टर डिसाइड कर को बोलेंगे जा सकते हैं घर को। कान ऑपरेशन कर को आते ही कान में कब भी ज़रा ब्लीडिंग रहेगा, डरना नहीं। उसका बाद पानी जैसा आएगा, थिक पानी जैसा आएगा, वो बाहर से पोंछ को छोड़ डाल तो बस, कान का अंदर क्या डालो ना। ज़रा डॉक्टर कब तो भी ऑपरेशन के बाद कान में ड्रॉप्स डालो बोलेंगे, तीन ड्रॉप, तीन रोज़ नहीं तो पाँच रोज़ बोलेंगे। वैसा बोलते हैं तो वो भी रॉन्ग नहीं, वो तुम्हारा डॉक्टर बोले से का यूज़ कर सकते हैं। अब घर को गए बाद क्या क्या इंस्ट्रक्शंस, कान में पानी जाना नहीं, वो मेन। तो कभी सर नहाते ही दो कान में भी कॉटन रखो, उसके ऊपर वैसलीन डाल लेना तो पानी जाएगा नहीं। नहा को है बदू अच्छा ड्राई कर बाद ये कॉटन निकाल डाले जा। वैसा अच्छे स्विमिंग को जाना नहीं सर है तो अच्छा, क्या तो भी सर्दी कहते भी आओ तो फौरन नज़दीक है तो डॉक्टर को मिलको सर्दी का दवा ले लेना, नहीं तो वो जाको स्प्रेड हो को कान में इन्फेक्शन आगा तो पीप आना का प्रॉब्लम हो जाएगा, तो वो इन्फेक्शन हो जाएगा, तो जल्दी में अच्छा होगा नहीं। ये चीज़ का एडवाइस। अभी डॉक्टर को दो नहीं तो तीन बार जाको मिलना, एक दो हफ्ते के बाद, उसके बाद एक महीने के बाद, उसके बाद छः महीने के बाद, उसके बाद एक साल के बाद, तब तक ये एडवाइस सब भी फॉलो कर लो कोच करना। ये आना नहीं से देखना तो क्या करना, इसे दो तीन टिप्स बोल देता हूँ। अब बच्चा दो साल के नीचे है, ब्रेस्ट फीडिंग का एज है का तो वो ब्रेस्ट फीडिंग का टेक्निक बरोबर नहीं का तो ये प्रॉब्लम Otitis with Media आ सकता। तब कब भी माँ कब भी क्या करेंगी, सोलो को रहते ही ब्रेस्ट फीडिंग देने का चांस है, वैसा नहीं करना। माँ उठ को बैठ कुछ ब्रेस्ट फीडिंग करना, वैसे बच्चा का सर कभी ऊपर ही चढ़ना ब्रेस्ट फीडिंग करता उस टाइम में। होए बाद फीडिंग होए बाद बच्चे को खांधे में डाल को खांधे में मारते ही एक साउंड आएगा, बर्बिंग साउंड बनेंगे, उसका बाद तो बच्चा को सुलाना रखना। एक सेकंड क्या कहता हूँ, बच्चा का उम्र पाँच साल से ज़्यादा है तो च्यूइंगम दे सकती, ज़्यादा नहीं एक दो से होती, ये आपको प्रिवेंटिव मेजर आपको यूस्टेशियन ट्यूब खोलने का हेल्प करेगा। वैसा अच्छे घर में कौन सी स्मोक करती का तो स्मोक से आदमी को भी इफेक्ट होगा, वो उसका स्मोक का ये बात सुनते तो घर में ऐसे आदमियों को भी इफेक्ट करेगा। वो कौन स्मोक करते हैं कि उनको इफेक्ट हो तो वो एक्टिव स्मोकिंग, बाकी ऐसे आदमियों को वो पैसिव स्मोकिंग हो को इफेक्ट होगा, वो भी घर में स्मोक करने छोड़ना नहीं। फिर लास्ट दो कंडीशन क्या कहता हूँ, सीवियर एलर्जी है नहीं तो रिफ्लेक्स है बच्चा को तो उसे करेक्ट से डॉक्टर को रेगुलर को मीट कर को वो कंट्रोल में रखे, नहीं तो भी ये डिसीज आएगा, तो वो रेगुलर को कंट्रोल में रखने ट्राई करना। ये Otitis media with effusion के बारे में बोलना है। सो खुदा हाफिज़।